सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल Astro guru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं कि 16 दिसंबर 2019 से खरमास आरंभ हो रहा है। तो खरमास के दौरान आपको शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। भूल कर भी कुछ काम ऐसे हैं जिनको आपको खरमास के दौरान नहीं करना चाहिए। तो हिंदू धर्म में कोई भी शुभ काम करने से पहले पंचांग को देखकर उसके अनुसार शुभ दिन निकाला जाता है। लेकिन खरमास या मलमास ऐसा महीना होता है जिसमें कोई भी शुभ मांगलिक कार्य करना वर्जित माना जाता है। इस साल मलमास सोमवार यानी 16 दिसंबर से आरंभ हो रहे हैं, जो कि सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने के पश्चात समाप्त हो जाते हैं। तो धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस माह मांगलिक कार्य आपको नहीं करना चाहिए। खरमास के महीने में विवाह, गृह प्रवेश, मुंडन, नामकरण संस्कार, यज्ञोपवीत संस्कार, वधू प्रवेश, गृह निर्माण, नए व्यापार का शुभारंभ आदि ऐसे ही मांगलिक कर्म आपको नहीं करना चाहिए। इस दौरान पवित्र नदियों में स्नान करने और सूर्य भगवान को जल देने की परंपरा होती है। तो 2020 में 15 तारीख को सूर्य के मकर राशि में प्रवेश करने के पश्चात मकर संक्रांति के दिन ही खर मास का समापन हो जाएगा। तो ऐसे में आइए हम जान लेते हैं कि वे सभी काम कौन से हैं जो खर मास में आपको नहीं करना चाहिए। तो मलमास खरमास में कोई भी मांगलिक कार्य जैसे कि शादी, सगाई, वधू प्रवेश, गृह प्रवेश, गृह निर्माण, नए व्यापार का शुभारंभ आपको नहीं करना चाहिए। इसकी वजह यह होती है, इस समय सूर्य गुरु की राशि में होता है, जिसके कारण गुरु का प्रभाव कम हो जाता है। तो हिंदू धर्म के अनुसार मांगलिक कार्यों के सिद्ध होने के लिए गुरु का प्रबल यानी मजबूत होना बहुत ही जरूरी माना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जीवन के वैवाहिक सुख और संतान से जुड़े शुभ फलों को देने वाले होते हैं। तो खरमास में नए मकान या संपत्ति की खरीदारी करना भी अशुभ हो जाता है। वजह इसकी इस प्रकार से है कि अगर इस समय किसी भवन, प्रॉपर्टी इत्यादि की खरीदारी की जाती है तो उसे उससे जुड़ा हुआ ही नुकसान हमको उठाना पड़ता है। इस मास के दौरान नया वाहन भी आपको नहीं खरीदना चाहिए। इसकी वजह यह है कि धार्मिक मान्यताओं के अनुसार अगर इस समय कोई व्यक्ति वाहन इत्यादि की खरीदारी करता है तो उक्त वाहन से संबंधित कष्टों को व्यक्ति को झेलना पड़ता है। खरमास में यह काम आपको करना चाहिए। खरमास में सूर्य का गुरु राशि में गोचर होने की वजह से इस समय पूजा पाठ, मंत्र जाप के लिए यह समय बेहद उपयोगी माना जाता है। तो इस समय अनुष्ठान से जुड़े कर्म को, कर्मों के साथ ही पितरों से संबंधित श्राद्ध आदि कार्य भी करना बहुत ही शुभ फलदायी माना गया है।
और खरमास में जलदान का बहुत ही महत्व माना जाता है। इस समय ब्रह्म मुहूर्त के समय में किए गए स्नान को शरीर के लिए बहुत ही उपयोगी माना जाता है। खरमास में विशेष करके सूर्य नारायण भगवान की पूजा उपासना आपको करना चाहिए, जो आपके लिए बहुत ही शुभ फलदायी रहेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।